नमस्कार, जय भीम दोस्तों। grahany garden में आज आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। I hope आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे। और अभी आज का जो मेरा ये ब्लॉग है ये बहुत ही स्पेशल होने वाला है, क्योंकि अभी जो रक्षाबंधन का समय चल रहा है और रक्षाबंधन के समय में या फिर कोई भी जैसे जो बड़े त्यौहार रहते हैं उनमें सभी मेहमानों का आना जाना हमारे घर में लगा ही रहता है। तो उनके लिए हमें साफ़ सफाई भी बहुत करना पड़ता है और बहुत सारी तैयारी करनी होती है, क्योंकि सभी लोगों के यहाँ पे मेहमान लगे होते हैं और बहुत दूर दूर से, जैसे जो बाहर रहते हैं बहुत दूर दूर रहते हैं वहाँ से आते हैं, तो स्पेशल उनके लिए तैयारी भी होना ही चाहिए। तो अभी तो मैं खाली साफ़ सफाई कर रही हूँ, क्योंकि कल भी मैंने एक ब्लॉग डाला था जिसमें कि पर्दे वगैरह धुलना बताया था और वो भी मेरे एक सफाई का ही ब्लॉग था। तो आज तो मैं सोफ़ा वगैरह के कवर धुल रही हूँ, क्योंकि अभी आप देख रहे हैं मैंने पूरे सोफ़े के कवर निकाल लिए हैं। एक बाल्टी में सर्फ का पानी अच्छे से बनाकर मैं इसे फूलने के लिए डाल दूँगी और उसके जब तक के मेरे ये पर मतलब सोफ़ा कवर फूलेंगे तब तक के फिर मुझे दूसरा काम करना है, क्योंकि आज का दिन बहुत थकान वाला दिन है, क्योंकि सारा काम मुझे एक दिन में ही निपटाना है। तो अभी ये मेरे कपड़े मतलब कवर फूल रहे हैं, तब तक के फिर मुझे करना है गेहूं साफ, क्योंकि एक ही दिन में मुझे ये सारे काम करना है, बिल्कुल भी समय नहीं है। और आप सभी लोग जानते हैं जो भी वीडियो बनाते हैं उन लोगों के पास में बिल्कुल भी समय नहीं होता है। तो बस आज मेरे पास में भी समय नहीं है, लेकिन जो हमारे घर के काम है और जो त्यौहार के समय में जो काम रहते हैं वो तो हमें करना ही होता है। तो आज तो फिर मुझे गेहूं साफ़ करना है और ये मैंने गेहूं गर्मी के मौसम में ही वैसे हम लोग साफ़ करके रख देते हैं, क्योंकि बरसात के मौसम में गेहूं बहुत जल्दी ठंडे हो जाते हैं, इसलिए तुरंत निकालो और बस 10-15 मिनट आधे घंटे में साफ़ करके हमें इसे पिसाना होता है। तो अभी मैं गेहूं साफ़ कर रही हूँ, मतलब साफ़ कुछ नहीं करना है, बस थोड़ा सा चलनी से छान कर इसे भर दूँगी, क्योंकि मतलब 4 महीने का भरा हुआ रहता है ये गेहूँ, तो ऐसा लगता है कि इसमें कीड़े वगैरह तो नहीं हुए हैं, इसलिए थोड़ा सा देख लेना पड़ता है। तो मैंने देख लिए है सारे गेहूं और उसके बाद में फिर मुझे बनाना है खाना भी। तो बस फटाफट मैं थोड़ा सा रोटी सेक लेती हूँ। साथ में आज मैंने स्पेशल सब्जी बनाई है जो कि करेले और चने की दाल की है। चने की दाल और करेले की रेसिपी मैंने आप लोगों से शेयर भी किया था और आप लोगों ने ढेर सारा प्यार दिया था उस वीडियो के लिए। I hope आज के मेरे इस वीडियो को भी आप लोग बहुत पसंद करने वाले हैं। तो मेरा खाना बन चुका है और सुबह खाना तो हम लोग वैसे भी बाद में ही खाएंगे, लेकिन अभी सुबह के नाश्ते के लिए मैं फटाफट थोड़ा सा मैगी बना लेती हूँ और थोड़ा नाश्ता कर लेंगे। उसके बाद में बहुत सारे काम हैं। अभी आप देख रहे हैं कि मैंने कितने सारे काम निकाल कर रखे हैं, जैसे गेहूँ साफ़ करके रखे हैं, साथ में अभी कवर मैंने फुलाने डाले हैं, उन्हें भी धुलना है, उसके बाद में फिर तैयार होना है, फिर और दूसरा हमारा काम निकल जाएगा। तो ये मैंने सब्ज़ी रोटी बनाकर और मेरी मैगी भी बनकर तैयार हो चुकी है। बस इसे गर्मा गर्म हम लोग खा लेते हैं और उसके बाद में नहा धोकर रेडी होने के बाद में अब मैं रेडी तो हो ही चुकी हूँ और अब मैं जा रही हूँ थोड़ा सा शॉपिंग तो नहीं करना है, थोड़ा सा किराना सामान लाना है, क्योंकि जब भी हमारे घर में मेहमान आने वाले रहते हैं तो हमें थोड़ा सामान ज़्यादा ही लगता है और नई नई चीज़ें भी बनाना होता है, उसके लिए भी हमें सामान की आवश्यकता पड़ती है। तो अभी मैं जा रही हूँ मॉल और वहाँ से लेकर आ रही हूँ सामान और कौन कौन सा सामान लेकर आ रही हूँ वो भी मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि मेरा जो छोटा सा नाती है और वो बहुत नानी नानी करते रहता है, तो वो आज आने वाला है और बस उसी की तैयारी में लगी हूँ कि मैं पूरा अपना सामान भी सब जगह पे रख दूँगी, क्योंकि ज़्यादा बड़ा तो है नहीं, छोटा ही है, लेकिन वो इतना बदमाशी करता है कि एक भी सामान जगह पर नहीं रहने देता है, इसलिए सारी तैयारी भी मुझे उसके आने के पहले ही करना है। तो अभी तो मैं सारा सामान लेकर आ चुकी हूँ और अभी आप ये देख रहे हैं कि मैंने बहुत सारा सामान, बेटी का भी बर्थडे है तो उसके लिए भी मैं सामान लेकर आई हूँ। कब मनाया था बर्थडे उसका वाला मुझे खुद भी याद नहीं है, क्योंकि पाँच साल शादी को हो चुके हैं और पाँच साल के पहले जब रहती थी तब भी वो पढ़ाई वगैरह करती थी तो बाहर रहती थी, तो ऐसा मौका ही नहीं मिलता था कि हम लोग अगस्त के महीने में सारे कॉलेज वगैरह खुल जाते हैं तो उस समय भी हम लोग उसका बर्थडे नहीं मना पाते थे। और उसके बाद शादी हो गई, शादी होने के बाद में भी ऐसा मौका नहीं मिला, लेकिन आज बहुत दिनों के बाद में ये मौका आया है तो मैंने उसके लिए भी बर्थडे के लिए बहुत सारा सामान लेकर आई हूँ। और टीटू के लिए ये ख़ास करके मैंने लाए हैं रसगुल्ले, जो उसको बहुत पसंद है और छोटा सा है और बहुत सारी चीज़ें खाना है खाना है करता है, लेकिन खाता तो कुछ भी नहीं है, मतलब थोड़ा बहुत चख लेगा और फिर उसे दूसरा टेस्ट चाहिए। मतलब इस तरह के बच्चे होते हैं ना छोटे, बहुत अच्छा भी लगता है कि बहुत दिनों बाद में वो भी आ रहा है तो हमें भी अच्छा लगेगा, इसलिए मैंने सारी चीज़ें उसके हर पसंद की चीज़ें लाई है, जो जो वो खाता है तो सारी चीज़ें मैं उसके लिए आज लेकर आई हूँ। और ये सारा सामान मैं अभी अपने रेक में पूरा जमा कर कंप्लीट कर लूँगी और उसके बाद में फिर और दूसरा, मतलब एक दिन में मुझे ये सारे काम निपटाना है, क्योंकि कल अगर वो आ जाएंगे तो फिर मेरा कुछ भी काम नहीं हो पाएगा और पूरा सामान इकट्ठा करके थोड़ा सा जगह वगैरह भी क्लियर करना पड़ेगा, क्योंकि जो लोग आते हैं उनके भी दो दो तीन तीन बैग रहते हैं, तो फिर वो सामान हमें एडजस्ट करने में जगह ही नहीं रहती है। इसलिए अपना सामान अपन अपने सेफ्टी से करके और थोड़ी सी जगह बना दूँ ताकि उनका भी सामान सेफ्टी से रह सके। तो इसलिए मैं ये सारे कपड़े वगैरह अलमारी वगैरह थोड़ा एक ड्राज खाली करके रख दूँगी ताकि उन लोग आए तो उन लोग भी अपने अलमारी में कपड़े रख सके। क्योंकि वैसे अगर अपन ही घर में रहो तो वो अपन सारे अलमारी में भी रख दो कहीं पर भी तो उतनी दिक्कत नहीं होती है, लेकिन अगर उन लोग आ रहे हैं तो उनके लिए भी जगह करके रखना है, इसलिए मैंने सारे कपड़े निकाल लिए और अभी पूरे सामान के साथ में अच्छे से पूरे घड़ी करके इसे जमा कर रख दूँगी तो दिक्कत नहीं होएगी। और एक ड्राज भी खाली करना है तो उसे भी खाली करके मैं रख दूँगी। तो इस प्रकार से मेरी ये पूरी आज की एक दिन की पूरी तैयारी कैसे हो रही है और बहुत थकान भी हो जाती है, सभी लोग जानते हैं, क्योंकि अभी क्या है हम लोग जिस उम्र में है ना उस उम्र में इतना सारा काम एक दिन में करना बिल्कुल मुनासिब नहीं होता है। लेकिन फिर भी कभी-कभी जैसे ऐसा समय आ जाता है तो हमें करना होता है और बिल्कुल भी समय नहीं मिलता है। आप तो सभी लोग जानते हैं कि आ, हम लोगों को समय नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी हमें समय निकाल कर घर के भी सारे काम करना होता है, क्योंकि घर में भी कोई जैसे बाई वगैरह तो रहती नहीं है जो कि हमारे बर्तन वगैरह साफ़ करना है या फिर झाड़ू पोछा करके चली जाएगी, ये सारे काम भी हम ही को करना होता है। तो समय भी बहुत लगता है, इसलिए हम लोग बहुत थक जाते हैं। लेकिन थकने का कोई मतलब तो रहता ही नहीं है, क्योंकि सारा काम हमें करना ही होता है, क्योंकि हाउस वाइफ का डेली वेयर का काम है, इसलिए कोई दिक्कत तो होती नहीं है। तो इस प्रकार से मेरे सोफ़ा कवर धुल कर सूख कर पूरे मैंने लगा कर कंप्लीट कर दी है। आई होप दोस्तों आप लोगों को आज का मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो, कमेंट करके ज़रूर शेयर करना। थैंक यू, नमस्कार।